मेरा नाम T.I.G.E.R. santosh nair है और मैंने आपको वादा किया था कि हर फ्राइडे को मैं दूंगा आपको एक कैप्सूल और वो होगा आपका Business Solution Capsule. ये कोविड का टाइम है, जिंदगी उथल पुथल होके बैठा हुआ है, लेकिन हमें तो जीतना है हर हाल में, हर काल में। दो चीजों की जरूरत पड़ेगी, एक एजिलिटी यानी फ्लेक्सिबिलिटी और एक है स्ट्रेंथ यानी ताकत। Agility and strength in uncertain times, ये है आज का टॉपिक। एजिलिटी यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी, आपको बहुत ही फ्लेक्सिबल रहना पड़ेगा। आपको body wise, mind wise, psychologically आपको बहुत ही फ्लेक्सिबल रहना पड़ेगा और आपको अपना स्ट्रेंथ को बढ़ाना पड़ेगा। स्ट्रेंथ से आपका इफेक्टिवनेस बढ़ेगा, एजिलिटी से आपका एफिशिएंसी बढ़ेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मैंने क्या किया, जब मार्च 2020 में जब कोविड शुरू हो गया, मुझे मेरा इंट्यूशन ने बोला ये कोई 2-1 महीने का गेम है नहीं, ये बड़ा लंबा चलेगा, ऐसा मेरा इंट्यूशन ने बोला। What is intuition? Intuition is the fine ability to make judgment of the future in the absence of data. मेरे पास कोई डेटा नहीं था ये साबित करने के लिए 1 साल चलेगा, 1.5 साल चलेगा, लेकिन मैंने सोचा कि जब तक वो चलेगी तब तक मैं हिलूंगा नहीं, मैं physically, mentally, emotionally, psychologically strong रहूंगा। तो सबसे पहला मैंने अपने आप को एक प्रतिज्ञा लिया, एक प्लेज लिया कि I am going to be physically, mentally, emotionally strong and I am going to be very agile. अब ये करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये क्यों मैंने किया? क्योंकि मेरा ये मानना है, the belief that you have in the beginning of the journey defines the journey. आपका जर्नी का बिगिनिंग में आपका क्या बिलीफ है वो आपका जर्नी को डिफाइन करेगा। तो मैंने तो ये डिफाइन कर दिया था कि मैं तो स्ट्रांग रहूंगा physically, mentally, emotionally and psychologically, मैं हिलने वाला नहीं हूं। बस बात हमने डिसाइड कर दिया। तो ये पहला आपको भी एक डिसीजन लेना पड़ेगा। So first is a decision. Have you taken a decision? Have you taken a pledge? दूसरी बात, मैं रोज सुबह 5:30 बजे उठने, मैं तो चलता उठता ही था, तो ये मेरी हैबिट थी। इससे मेरा फिजिकल स्टेमिना बढ़ने लगा और मैंने उसमें रनिंग भी ऐड कर दिया, तो इससे मेरा फिजिकल स्टेमिना बढ़ने लगा, क्योंकि मेरे को ये समझ में आ गया कि मेरे को 3 गुना ज्यादा काम करना पड़ेगा इस पीरियड में। और मैं आपको बताता हूं, पिछले 1-1.25 साल में मैंने जितना 37 साल में काम नहीं किया उतना मैंने पिछले 1.25 साल में काम किया है। एंड फिजिकली देयरफॉर आपको बहुत ही स्ट्रांग बनना है, तो इसके लिए मैं चलने गया। उसके बाद हमने कहा भैया अपने को मेंटली भी स्ट्रांग बनना है, इमोशनली भी स्ट्रांग बनना है, स्पिरिचुअली भी स्ट्रांग बनना है। तो साथ साथ में आने के बाद हमने एक्सरसाइज करने चालू कर दिया। इससे हमारा बॉडी का पहले तो स्टेमिना बढ़ गया, फिर बॉडी का स्ट्रेंथ बढ़ गया। इसके बाद हमने योगा किया। योगा से क्या हो गया? योगा से बॉडी का फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ गया, इसके बाद हमने मेडिटेशन किया, इससे कि एक संतुलन मिल गया, एक पीस मिल गया। तो अपन physically strong हो गए, मेंटली भी एकदम पावरफुल हो गए, इमोशनली भी एकदम स्ट्रांग हो गए। तो ये कार्यक्रम किया। फिर जैसे ही मैं चल के आता था, मैं अपना कपड़े वपड़े निकाल के सीधा सनशाइन में बैठ जाता था और 40 मिनट के करीब मैं सीधा सनलाइट, क्योंकि मेरे विंडो में से सनलाइट आता, उधर मैं नंगे बदन बैठ जाता था। कहते हैं विटामिन डी अभी है कि नहीं विटामिन डी मेरे को नहीं मालूम, लेकिन मेरा ये बिलीफ है कि विटामिन डी का लोडिंग चालू है 40 मिनट। अभी था कि नहीं है मेरे को नहीं मालूम, लेकिन मुझे विश्वास हो गया क्योंकि मैं उसके ऊपर कोई ना कोई काम कर रहा था। 10:30 बजे सो जाता हूँ, 5:30 बजे उठ जाता हूँ, ये भी बढ़िया ब्यूटीफुल आदत है। और शाम को मैंने क्या किया, जब भी हर दिन शाम को मेरा काम जैसे ही खत्म हो गया, मैं 2 वीडियो देखता हूँ, ऋषि प्रभाकर जी का या फिर कोई बहुत बड़े संत का, बड़े गुरु का। मनोज लेखी साहब मेरे को 2 वीडियो भेजते हैं 3 से 5 मिनट का, उसको दोनों को देखता हूँ। फिर उसमें मैं अपनी टिप्पणी, अपना लर्निंग का 2 ब्लॉग बनाता हूँ और फिर मैं वो smmart में और santosh nair नॉलेज प्रोडक्ट्स में और अपने कस्टमर्स में बांट देता हूँ। और बहुत लंबा मैसेजेस होता है, लोग बोलते हैं आप इतना लंबा लंबा लिखते कहाँ है, किसके पास टाइम है। मैं उनके लिए थोड़ी ना लिखा, मैं अपने लिए लिखा, मैं अपना संतुलन संभाल रहा हूँ। मुझे वो लिखने के टाइम पे एक स्ट्रेंथ मिलती है, एक एनर्जी मिलती है, एक क्लैरिटी मिलती है, मेरी समझ बढ़ती है, मेरी समझ बूझ बढ़ती है, मेरी गहराई बढ़ती है, मेरी इंटेंसिटी बढ़ती है। और इसमें अगर कोई आदमी को फायदा होता है तो ले ले, नहीं होता हमें तो फायदा हो गया। And that is the most important thing. अब वो आदमी खुद लिखना चाहिए अपने फायदे के लिए, खुद नहीं लिखता है। और लोग क्या बोलते हैं, 2 सेंटेंस में बता दो। अब 2 सेंटेंस में भी उस चीज को पूरी तरीके से अपने आप को समझाने के लिए लंबा आपको लिखना पड़ेगा। वो नहीं कर रहा हूं, मैं लिख रहा हूं। अभी आप मेरा पढ़े नहीं पढ़े इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरा फिजिकल, मेंटल, इमोशनल स्ट्रेंथ बढ़ता जाता है। और एजिलिटी और strength in difficult uncertain time बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर मेरा काम चालू है। हर दिन रात को सोने के पहले, अच्छा उसकी काम वो जैसी खत्म किया, फिर मैं अपना विक्ट्री बुक लिखता हूँ। विक्ट्री बुक लिखता हूँ। विक्ट्री बुक में अपने को क्या लिखना है, विक्ट्री फॉर the day, आज 3 जीत मेरी क्या हुई, why it is a victory, अगला स्टेप में क्या लूंगा, पहला एक्शन लूंगा, फिर क्या लूंगा। ग्रेटिट्यूड बुक लिखता हूं, आज मैं कृतज्ञ किस आदमी के प्रति हूं, why am I grateful, उस ग्रेटिट्यूड को कैसे एक्सप्रेस करूंगा और उसके लिए क्या एक्शन लूंगा। और आज self learning and development book लिखता हूं। सेल्फ लर्निंग में आज जिंदगी में क्या इंसिडेंट हुआ, अच्छा क्या हुआ, बुरा क्या हुआ, अगर ये इंसिडेंट वापिस हुआ तो मेरा बिहेवियर कैसा हो गया, उसके लिए मैं क्या एक्शन लूंगा। रोज रात को सोने के पहले मेरी कंपनी की जो 6 कोर वैल्यूज है, हमारा जो smmart है उसका 6 कोर वैल्यूज है, demanding excellence, challenging the status quo, Speaking from meaningful experience, और ये सब जो 6 कोर वैल्यू है, इसी तरह से हमारी कंपनी का उसका ये वैल्यूज को कैसे मैंने जिया ये लिखता हूँ। ये जो 6 चीज मैंने कैसे जिया, इससे मेरा स्ट्रेंथ बढ़ता है, इससे मेरी एजिलिटी बढ़ती है। और फिर मैं अपना हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए ये जो 21 डे हैबिट वाला बुक लिखता हूँ। आज मैं चलने को गया, आज मैंने योगा किया, आज मैंने भाव शुद्धि का ओशो का सीडी सुना, आज मैंने ओम स्वामी साहब का मैंने वीडियो सुना क्रोध के ऊपर। और ये सब चीजें करते करते फिर मैं ना दोपहर के टाइम पे और सुबह के टाइम पे ब्रेकफास्ट मदर के साथ करता हूँ, लंच मदर के साथ करता हूँ, उसके साथ वक्त बिताता हूँ, तो और भी खुशी होती है और भी आनंद होता है। फिर वाइफ के साथ एवरी ऑल्टरनेट डे एक पिक्चर देखता हूँ, कल रात को भी मैंने देखा, तो इससे एक उसके साथ भी एक बॉन्डिंग हो जाता है। बच्चों के साथ भी टाइम बिताने का चक्कर चलाते हैं, ये सभी चीजें। और दूसरी बात, कोई भी कोविड मैसेज को फॉरवर्ड नहीं करता हूं, रिसीव नहीं करता हूं, रिसीव किया तो भी फॉरवर्ड नहीं करता हूं, पढ़ता नहीं हूं, कोई वीडियो फॉरवर्ड नहीं करता हूं। कोविड अपना काम कर रहा है, मैं अपना काम कर रहा हूं, मुझे कोविड से कोई लेना देना नहीं। अगर मेरे को बोलता है ट्रेवल करो मैं करता हूं, अगर बोलता है ट्रेवल अलाउड नहीं है तो मैं यहाँ बैठ के काम करता हूं। मुझे तो काम करना है और मेरे को स्ट्रांग रहना है और मेरे को एजाइल रहना है, फ्लेक्सिबल रहना है। तो अगर आप में से कोई आदमी को गिटार बजाने को अच्छा लगे बजाइए, क्योंकि आपका मेंटल स्टेट और भी बढ़िया हो जाएगा। आपको पेंटिंग करने से आनंद मिलता है कीजिए, आपको और कोई काम गाना गाने से आनंद मिलता है कीजिए, तबला बजाने से आनंद मिलता तो कीजिए। ये पीरियड है जहां पर आपका स्ट्रेंथ और आपकी एजिलिटी, आपका संतुलन टेस्ट पे किया जाएगा। ये असाधारण टाइम है, असाधारण फिजिकल एबिलिटी, असाधारण मेंटल एबिलिटी, असाधारण इमोशनल एबिलिटी और साइकोलॉजिकल एबिलिटी और स्पिरिचुअल एबिलिटी की जरूरत है। ये असाधारण चीजें करने के लिए आपका अपना मैकेनिज्म क्या है? मैंने अपना मैकेनिज्म बता दिया, आपका अपना बताइए, आप अपना संभालो ना। आपको हो सकता है कि सुबह उठ के कुछ करने से, एक पर्टिकुलर चीज करने से आनंद मिलता है, तो वो कीजिए आप। Because ये जो पीरियड है, ये पीरियड में नाराज नहीं होना है, अपसेट नहीं होना है, एंग्री नहीं होना है, फ्रस्ट्रेट नहीं। हाँ, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कभी भी एंग्री नहीं होंगे, फ्रस्ट्रेट नहीं होंगे। There are moments जब मेरे को भी दुख होता है, there are moments जब मेरे को लगता है कि संतुलन बिगड़ रहा है, there are moments जब मेरे को लगता है मैं थक गया हूँ, लेकिन these are rare moments. ये तो मतलब 30 दिन में एक बार या 25 दिन में एक बार ये भावना आती है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा टाइम, ज्यादा से ज्यादा दिन हमारा जो संतुलन है बना रहता है। तो physical strength, mental strength, emotional strength, psychological strength, spiritual strength के लिए ये सभी कार्यक्रम मैं करता हूं। और इसके वजह से अपनी जो एजिलिटी है, जो फ्लेक्सिबिलिटी है, जो स्पीड है सोच की, ये बहुत ही जबरदस्त तरीके से बढ़ता है। ये सब हमारी नैतिक जिम्मेदारी है। हम ह्यूमन बींग्स हैं, हमारे हाथ में हमारे फ्यूचर लिखने का और हमारा डेस्टिनी को कंट्रोल करने का अधिकार भी है, नैतिक जिम्मेदारी भी है और हमारे पास वो चॉइस भी है। ये चॉइस को एक्सरसाइज कीजिए। आज का ये बिजनेस सॉल्यूशन कैप्सूल के लिए इतना ही। मेरा नाम T.I.G.E.R. santosh nair है। मैं smmart training and consultancy services का चेयरमैन हूं और Santosh Nair knowledge products and merchandise का भी चेयरमैन हूं। हम लोग धंधे वालों को और इंसानों को और एंटरप्राइजेस को ट्रांसफॉर्म करते हैं। All the very best. Thank you very much for listening to me. अगले फ्राइडे फिर मिलते हैं एक और बिजनेस सॉल्यूशन कैप्सूल के साथ। Good luck and thank you very much.